और ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल नया ट्रैक्टर हो गया है हमारा। ये पाँच सौ रुपये में पूरा ट्रैक्टर मैंने कंप्लीट कर दिया है। तो चलिए देखते हैं कि यह पेंट कैसे किया जाता है। तो ये फ्रेंड्स हमारा पुराना ट्रैक्टर है, देख सकते हैं इसकी कंडीशन आप। ये पंद्रह बीस साल पुराना ट्रैक्टर है, महिंद्रा दो सौ पचपन। अभी इसको हमें पेंट करना है और इसको बिल्कुल सस्ते में हमें पेंट करना है क्योंकि ये ज़्यादा पुराना हो गया है। अगर इसमें ज़्यादा बढ़िया माल लगाएंगे तो इसका खर्चा बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो इसको हमें कम खर्चे में ही पेंट करना है। बाकी आपको जानकारी पूरी मिल जाएगी कि ट्रैक्टर को जिस तरह का कंपनी का कलर होता है, पेंट होता है, उस तरह का पेंट कैसे किया जाता है, सारी जानकारी आपको इसमें दी जाएगी। तो इसकी कंडीशन आप देख ही सकते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लें, क्योंकि मैं अपने चैनल पे इसी तरह की पेंट और पॉलिश की वीडियो हमेशा लाता रहता हूं। अगर आपको कोई सवाल या सुझाव है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स इसको हमें वॉश कराना पड़ेगा, प्रेशर से इसको धुलवाना पड़ेगा। चलिए फिर पहले हम इसको प्रेशर से वॉश करवा लेते हैं पूरे ट्रैक्टर को। तो ये देखिए हमारा पूरा ट्रैक्टर वॉश हो रहा है। वॉश करने के बाद में इसको थोड़ा सूखने के लिए छोड़ना होगा ताकि पानी वगैरह सारा सूख जाए। फिर हमें कोई लोहे की पत्ती लेनी है या फिर आप आरी की ब्लेड भी ले सकते हैं। और जहाँ पर मोबिल जमा हुआ है, जैसे देखिए ऊपर इसके साइड साथ में मोबिल जमा हुआ है तो प्रेशर से भी साफ़ नहीं हुआ है, तो इसको हम खुरच के साफ़ करेंगे पूरा। इसको हमें अच्छी तरह से साफ़ करना पड़ेगा। जितना बढ़िया आप ये साफ़ कर लेंगे उतना बढ़िया ये आपका पेंट होगा। तो ये इसको चेक कर लें, जहाँ जहाँ पर भी लगा हो तो इस तरह से खुरच के उसको साफ़ कर दें। उसके बाद में फिर हमें इसको वॉश भी करना पड़ेगा थिनर या फिर तारपीन के तेल से, ताकि जहाँ पर भी मोबिल लगा हो पूरा साफ़ हो जाए। ये देखिए इतना सारा कचरा लगा हुआ है तो इसको हमें पूरा क्लीन करना होता है। हम ट्रैक्टर का कोई भी पार्ट खोल नहीं रहे हैं, बाकी आप चाहें तो छोटे-छोटे पार्ट खोल सकते हैं, उनको अलग से भी पेंट कर सकते हैं। हमने इसके किसी भी पार्ट को नहीं खोला है, इसी तरह से हम इसके ऊपर पेंट करेंगे। इसी तरीके से खुरच के जहाँ पर भी मोबिल लगा हो पूरा साफ़ कर देना है, अच्छी तरह से साफ़ करना है। अगर इसको आप अच्छी तरह से साफ़ नहीं करेंगे तो पेंट नहीं टिकेगा इसके ऊपर, कुछ दिन के बाद में निकल जाएगा ये। तो इसको साफ़ करना ज़रूरी है। या आप चाहें तो इसको तारपीन के तेल से, पेट्रोल से भी साफ़ कर सकते हैं, या फिर आप मिट्टी का तेल भी ले सकते हैं साफ़ करने के लिए। आप अपनी सुविधा के हिसाब से इसको साफ़ कर लें। इसको साफ़ करना ज़रूरी है। चलिए मैं पूरा साफ़ कर लेता हूँ क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी तो आपको दिक्कत होगी, इसलिए मैं इसको साफ़ कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ।
तो अभी देखिए हमने साफ़ कर लिया है जहाँ पर भी था। अब इसको ब्रश से हम साफ़ कर लेंगे, या फिर आप इसके ऊपर आप हवा का प्रेशर भी मार सकते हैं, जिससे कि जो कचरा वगैरह निकला हो वो पूरा साफ़ हो जाए। इस तरीके से इसको साफ़ कर लेना है। और उसके बाद में हमें तारपीन का तेल या फिर आप थिनर भी ले सकते हैं, या फिर आप पेट्रोल भी ले सकते हैं, या मिट्टी का तेल भी ले सकते हैं। उससे हमें पूरे ट्रैक्टर को वॉश करना है, जहाँ पर भी मोबिल लगा हो उसको वॉश करना है ताकि पूरा साफ़ हो जाए और मोबिल वगैरह कहीं पर भी लगा ना हो। ये देखिए थिनर है, अगर आप चाहें तो थिनर से भी कर सकते हैं या तारपीन के तेल से भी कर सकते हैं, या फिर आप पेट्रोल या मिट्टी का तेल भी ले सकते हैं। ये हमने दो इंची का ब्रश लिया है। अब जहाँ पर भी मोबिल लगा होगा वहाँ पर इस ब्रश से हम तेल मार देंगे तो वो पूरा साफ़ हो जाएगा। ये ब्रश मारने के बाद में इसको कपड़े से पोंछना पड़ेगा। इस तरीके से पूरा कचरा साफ़ कर लेना है हमें। उसके बाद में इसको इस तरह से साफ़ कर लें कपड़े से। अगर आप इसके ऊपर पीयू पेंट करना चाहते हैं तो इसको थिनर से साफ़ करें, या फिर आप बाद में थिनर मार दें, स्प्रे से भी मार सकते हैं थिनर। अगर तेल मारेंगे तो पेंट नहीं टिकेगा। बाकी अगर आप ऑयल बेस्ड पेंट का प्रयोग करना चाहते हैं तो आप इसको तेल से धो सकते हैं, उसके बाद में इसको वॉश करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तेल से वॉश करने के बाद में हमें अब लेना है रेगमाल। ये पहियों पे देखिए इसमें जंग लगी हुई है, तो इसके ऊपर हम पट्टे वाला रेगमाल लगाएंगे। इस जंग को पूरा साफ़ करना है हमें। ये पट्टे वाला रेगमाल है 120 नंबर का। इसको अच्छी तरह से रगड़ के निकाल देना है। जहाँ पर भी जंग लगी हो, जैसे पहियों में लगी है या फिर कहीं दूसरी जगह पे लगी हो, तो उसको आप पट्टे वाला रेगमाल मार के पूरा निकाल दें। बाकी जहाँ पर जंग नहीं लगी है वहाँ पर आप 220 नंबर का वाटरप्रूफ रेगमाल प्रयोग करें। उसको आप पानी से भी लगा सकते हैं और सूखा भी लगा सकते हैं वाटरप्रूफ रेगमाल को। जैसे बॉडी पर ऊपर हो गया या फिर मेडिकार्ड पे हो गया तो वहाँ पर आपको 220 नंबर का ही रेगमाल लगाना पड़ेगा। जितना हो सके उतना आप इसमें जो डस्ट लगी होती है उसको साफ़ कर दें। और उसके बाद में हमें प्राइमर करना पड़ेगा इसके ऊपर। प्राइमर में अगर आप पीयू पेंट करना चाहते हैं तो इसके ऊपर पीयू प्राइमर का ही प्रयोग करें। बाकी अगर आप डीको पेंट कर रहे हैं तो डीको प्राइमर का प्रयोग करें। बाकी अगर आपको ऑयल बेस पेंट करना है, इसके ऊपर इनेमल पेंट करना है, तो उसके लिए आप इसके ऊपर आप जिंक्रोमेट प्राइमर या फिर रेड ऑक्साइड प्राइमर का प्रयोग कर सकते हैं। जहाँ पर जंग लगी होती है वहाँ पर।
चलिए मैं पूरा रेगमाल लगा लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि इसमें टाइम ज़्यादा लगेगा थोड़ा सा रेगमाल लगाने में। तो अभी हमने रेगमाल पूरा लगा लिया है, पूरे ट्रैक्टर को साफ़ कर लिया है। अब इस पर हमें प्राइमर मारना है, पहियों पे तो प्राइमर मारना ही पड़ेगा, बाकी दूसरी बॉडी पे आप प्राइमर नहीं मारेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो हम इसके ऊपर ऑयल बेस पेंट करने वाले हैं, इसलिए हम इसके ऊपर ऑयल बेस प्राइमर का ही प्रयोग करेंगे, जैसे जिंक्रोमेट प्राइमर या फिर रेड ऑक्साइड प्राइमर। और खाली पहियों के ऊपर ही मारेंगे हम और दूसरी जगह पे नहीं मारेंगे उसको, क्योंकि इसके ऊपर पहले प्यू पेंट हुआ है तो ज़्यादा जंग नहीं लगी है, पहियों पे ही जंग लगी है। तो जहाँ पर जंग लगी है वहीं पर हम इसका प्रयोग करेंगे। इसके होल भरने के लिए आप पॉलिस्टर पुट्टी का प्रयोग कर सकते हैं या फिर आप डीको पुट्टी का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब हम पूरे रिम के ऊपर प्राइमर करेंगे, क्योंकि रिम हमारा ज़्यादा ख़राब हो गया था, इसलिए इसके ऊपर प्राइमर करेंगे। ये रेड ऑक्साइड प्राइमर है, इसको पतला करने के लिए इसमें थिनर या फिर तारपीन का तेल मिक्स कर सकते हैं। एक लीटर में लगभग तीन चार सौ ग्राम, बाकी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको आप ब्रश से भी कर सकते हैं और स्प्रे गन से भी कर सकते हैं। स्प्रे गन से थोड़ा सा ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा, उसमें निशान नहीं आते हैं। बाकी ब्रश से भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पुराना ट्रैक्टर है तो उतनी बढ़िया फिनिशिंग तो आएगी नहीं इसमें, क्योंकि पूरी इसमें जंग लगी हुई है, पूरा ये रिम इसका गला हुआ है, तो इसमें पुट्टी भी भरने का कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए हम इसके ऊपर ब्रश से कर रहे हैं ताकि होल वगैरह में ये प्राइमर भर जाए। आप चाहें तो दो कोट भी मार सकते हैं इसके ऊपर। इसी तरीके से एक कोट करने के बाद में आप चाहें तो दूसरा कोट भी अप्लाई कर सकते हैं जब ये सूख जाएगा। तो चलिए मैं चारों पहियों पे प्राइमर कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि अगला स्टेप कौन सा करना है हमें।
और क्या है? पापा तो फ़ोन लेके घर जाने दो।
तो ये देखिए पूरे पहियों पे हमने प्राइमर कर दिया है, दो दो कोट मार दिए हैं हमने, ताकि इसके होल वगैरह भी थोड़े थोड़े भर जाएं। और यहाँ पर थोड़ी जंग लगी हुई थी, आगे बॉडी में लगी थी और रेडिएटर में भी लगी थी, तो वहाँ पर भी हमने मार दिया है थोड़ा सा प्राइमर। अब इस पर हमें पेंट अप्लाई करना है। पेंट अप्लाई करने से पहले जहाँ पर आपने प्राइमर मारा है वहाँ पर हल्का फुल्का रेगमाल लगा लें 220 नंबर का, ताकि ब्रश के निशान कट जाएं। ये पेंट हम इसमें प्रयोग करेंगे, बर्जर का है हाई ग्लॉस इनेमल पेंट, क्योंकि सबसे सस्ता पेंट यही होता है, तो हम इसी पेंट का प्रयोग करते हैं। बाकी इसके ऊपर जो कंपनी का पेंट होता है वो टू के पेंट होता है। टू के पेंट थोड़ा सा महंगा पड़ रहा था, इसलिए हम इस पेंट का प्रयोग कर रहे हैं इसमें, क्योंकि ज़्यादा पुराना ट्रैक्टर है तो ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है इसमें। ये भी पेंट बढ़िया काम करेगा, तीन चार साल तक आपके ट्रैक्टर को पुराना नहीं होने देगा और उसकी बचत भी हो जाएगी। जैसे जंग वगैरह लगती है तो उससे भी उसका बचाव हो जाएगा। बाकी आप टू के पेंट का भी प्रयोग कर सकते हैं। ये प्योर रेड इनेमल पेंट है, प्योर रेड। ये थोड़ा सा हल्का सा कलर डार्क है, ये जिस तरह का ट्रैक्टर होता है उस तरह का कलर नहीं है इसका, हल्का सा डार्क है, हल्का सा फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि हमारे यहाँ पेंट में ये मिल नहीं रहा था तो हमने यही ले लिया है। बाकी आप इसको कंप्यूटर से बनवा भी सकते हैं, किसी बड़े शहर में जाके आप वहाँ पर उनके पास मशीन होती है तो उससे आप इसको कलर सेम कलर बनवा भी सकते हैं जो महिंद्रा ट्रैक्टर पे होता है वो वाला। और इस पेंट को पतला करने के लिए इसमें आप थिनर का प्रयोग करें या फिर पेट्रोल का प्रयोग करें, क्योंकि पेट्रोल डालने से जल्दी सूख जाता है और माल लटकता नहीं है। तो इसमें आप थिनर या फिर पेट्रोल का प्रयोग करें। इसके हमें दो कोट करने पड़ेंगे, एक कोट में प्रॉपर फिनिश नहीं हो पाएगा, इसलिए इसके हमें दो कोट करने होंगे। और इस ट्रैक्टर को पेंट करने में हमारा लगभग दो लीटर पेंट लगेगा। बाकी आपके करने के हिसाब के ऊपर डिपेंड है कि किस हिसाब से करते हैं। चाहे तो आप इसको एक लीटर में भी कर सकते हैं और चाहे तो इसको आप दो या तीन कोट लगा के दो तीन लीटर भी माल इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो हम इसमें लगभग दो लीटर माल लगाने वाले हैं, क्योंकि इसको सभी जगह पे करना होता है तो हमारा इतना माल तो लगभग लग ही जाता है।
आ? वही का बताओ, हमको तो पता नहीं। हम्म।
अभी देखिए बोनट को छोड़ के सारा हमारा पेंट हो गया है और ये हमने इसके ऊपर मोबिल लगाया है पुराना, ताकि इसके ऊपर पेंट न चिपके। ये देखिए जैसे यहाँ पर है तो इसमें हम मोबिल लगा देंगे। और ये देखिए मीटर के ऊपर भी हमने मोबिल लगा दिया है। बाकी आप इसके ऊपर टेप वगैरह लगा पे भी, लगा के भी इसको कवर कर सकते हैं। तो अभी हमें इसके ऊपर पेंट अप्लाई करना है। इस पेंट को आप जब भी यूज करें तो इसको आपको ओस से बचा के रखना है। जैसे कि इस, इस टाइम जो मौसम है, जनवरी का मौसम है, तो इस टाइम ठंडी पड़ती है, तो इसको आप सुबह मारें ताकि ये शाम तक सूख जाए। अगर इसके ऊपर ओस पड़ जाती है तो इसकी चमक ख़त्म हो जाती है, क्योंकि सूखने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगाता है। तो इसको आप सुबह ही करें और बढ़िया रिजल्ट के लिए आप इसको धूप में पेंट करें तो आपको ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। तो अभी देखिए हमने सिंगल कोट कर लिया है, इसके ऊपर हमारा सिंगल कोट कंप्लीट हो गया है। अब इसको 24 घंटे तक हमें ऐसे ही छोड़ना पड़ेगा सूखने के लिए, उसके बाद में हम इसके ऊपर दूसरा कोट मारेंगे। और ये आगे बोनट पे कहीं कहीं डेंट भी दिख रही है, तो हमें डेंट भी निकालनी पड़ेगी इसकी। ये हमें पहले ही कर लेना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं, अब भी हम इसके ऊपर कर सकते हैं, रिपेयर इसकी कर देंगे। ये देखिए पूरे ट्रैक्टर के ऊपर हमारा एक कोट हो चुका है।
तो अभी देखिए हमारा दूसरा दिन है ये और ये पूरा सूख गया है और हमने इसके ऊपर रिपेयर भी कर दी है। देखिए जहाँ पर डेंट वगैरह थी तो वहाँ पर डेंट निकाल के हमने इसके ऊपर पॉलिस्टर पुट्टी, टू के पॉलिस्टर पुट्टी से रिपेयर कर दी है इसकी। ये वाली है हमारे पास टू के पॉलिस्टर पुट्टी, इसमें हार्डनर भी पड़ता है। ये एशियन पेंट्स कंपनी की है। ये देखिए इस तरह की होती है पुट्टी। पुट्टी करने के बाद में जब ये पुट्टी सूख जाएगी तो इसके ऊपर हम रेगमाल लगाएंगे 220 नंबर या फिर 320 नंबर का रेगमाल। ये 220 नंबर का हमारे पास रेगमाल है, इसको हम लगाएंगे इस तरीके से। सूखने के बाद में जब पूरा प्रॉपर सूख जाएगा उसके बाद में ही आपको इसके ऊपर रेगमाल लगाना है, क्योंकि ये ऑयल बेस्ड पेंट है तो इसमें स्क्रैच थोड़े से ज़्यादा आ जाते हैं अगर ये गीला होगा तो। तो अभी हमें पूरे ट्रैक्टर के ऊपर रेगमाल लगा देना है, जहाँ तक भी आपका हाथ पहुँचता है वहाँ तक इसको रेगमाल से रगड़ देना है ताकि दाने दूने कट जाएं। और जहाँ पर हमने रिपेयर की है वहाँ पर आप चाहें तो पानी से भी रेगमाल लगा सकते हैं इसको बराबर करने के लिए, रिपेयर काटने के लिए। रेगमाल लगाकर इसको कपड़े से अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है ताकि डस्ट वगैरह कहीं पर ना रहे। और उसके बाद में हमें इसके ऊपर सेकेंड कोट अप्लाई करना है। और जहाँ पर हमने रिपेयर की है वहाँ पर आप चाहें तो टचिंग भी मार सकते हैं। हमने टचिंग मार ली थी, अब इसके ऊपर हम सेकेंड कोट अप्लाई कर रहे हैं इस तरीके से। जिस तरह से हमने पहला कोट मारा था उसी तरह से हम इसके ऊपर सेकेंड कोट मारेंगे। तो अभी हमारा डबल कोट हो चुका है पूरा। अब इसको सूखने देते हैं। उसके बाद में जहाँ पर हमें ब्लैक करना है, जैसे लाइट वगैरह है वहाँ पर पेंट लगा होगा तो उसको हमें ब्लैक करना पड़ेगा। और जहाँ से पेंट साफ़ करने वाला है वो पेंट भी हमें साफ़ करना पड़ेगा। तो देखिए अभी हमने पूरा ट्रैक्टर कंप्लीट कर लिया है, इसकी सफाई भी कर दी है और लाइट वगैरह को ब्लैक पेंट भी कर दिया है। और जो बोल्टें वगैरह होती हैं इसकी पहिए की, रिम की, वहाँ पर हमने सिल्वर पेंट किया है। ये देखिए इस लाइट पे हमने ब्लैक पेंट किया है, ये हमने ब्रश से ही मार दिया था। बाकी अगर आपको स्प्रे से करना है तो आप जहाँ पर रेड कलर है वहाँ पर टेप अखबार लगा लें, कवर कर लें, उसके बाद में ब्लैक पेंट मारें।
और रिम में जो बुल्टें लगी होती हैं उस पर हमने सिल्वर पेंट कर दिया है, जो इनेमल पेंट होता है सिल्वर, ताकि थोड़ा सा देखने में बढ़िया लगे ये। बाकी हमने पूरे ट्रैक्टर को कंप्लीट कर दिया है। इसी तरह की और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको हर प्रकार के पेंट और पॉलिश की वीडियो हमेशा मिलती रहती हैं। अगर आपको कोई सवाल या सुझाव है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। तो मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.